नमस्कार दोस्तों, हमारे online tuition अड़ा चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तों बिल्कुल सुरुवात से जीरो लेबल से अंग्रेजी पढ़ना लिखना और बोलना कैसे सिखें इसके लिए आज का यह क्लास हैश्टेग 12 हाँ दोस्तों यह हैश्टेग 12 है इस क्लास में मैं आपको छोटी उ की मात्रा से रिलेटेड जितने भी सब्द आता है उन सभी सब्दों को बिल्कुल असान तरीका से हिंदी टू इंग्लिस हाँ दोस्तों यह कहीं पर भी वाटसब पे फेस्बुक पे या इस्टाग्राम पे कहीं पर यदि आप मैसेज करते हैं आपके दिमाग में हिंदी में आ रहा है लेकिन आप सोच रहे हैं कि आप सब्दों को देखते हीं एक बार में उसको हिंदी टू इंग्लिस कनवर्ट करके आप असानी से मैसेज कर पाएं या कहीं पर इंग्लिस में लिखा हुआ है आप चाह रहें कि उसको हिंदी में हम पढ़ दें तो ये सब कुछ आज की इस क्लास में बिल्कुल असान तरीका से आपको सिखाने बला हूँ, समझाने बला हूँ तो दोस्तों यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नुट्फिकेशन आउन कर लिजेगा ताकि जब भी मेरा वीडियो अपलोड हो सबसे पहले आपके पास पहुँचे वो भी बिल्कुल फ्री में तो आएए दोस्तों खुब अराम से हम लोग एक सब्दों पे प्रैक्टिस करते हैं और अच्छे से इसको हम लोग सिखते हैं सबसे बड़ा दिक्कत दोस्तों को यह होता है कि यह जो चोटी उ है इसका इंगलिस हम लोग यू लिखें कि डबल ओ लिखें तो दोस्तों देखिए यह रूल जो होता है बड़े उ की मात्रा में लगता है कि यू लिखें कि डबल ओ लिखें लेकिन छोटी उ में केवल और केवल यू लिखा जाता है जो कि मैं पिछले क्लास में भी आपको बताया था लेकिन आज की इस क्लास में दोस्तों बड़े-बड़े सब्दों पे हाँ जैसे रगुनात, सुधाकर, कुलदिप इस परकार के सब्दों को मैं आपको बिलकुल असान तरीके से सिखाने वाला हूँ यदि आप खुब ध्यान से इस क्लास को देखते हैं तो 100% ग्रांटी है कि आपको एक बार में सब कुस समझ में आ जाने वाला है थोड़ा सा यहां हम लोग उपर देखेंगे दोस्तों यह देखेंगे आपकी यह जो छोटा U है इसका इंगलिस क्या लिखा है यहां पर केवल U लिखा है और मात्रा भी आप देखेंगे तो ऐसे लिखा है जबकि बाकी सब का देखेंगे बड़ी का देखेंगे तो डबल ई आई इसका मैं पिछले क्लास में पढ़ा दिया हूँ हैश्टैग एट और नाइन जरूर देख लिजेगा नाइन और टेन ठीक है इसके पहले यहाँ पर आ का कंफ्यूजन था कि डबल ए होगा कि ए होगा यह सब कुछ में क्लियर करा दिया हूँ एक के कलास में नमबर वाइज क्लियर करा रहा हूँ तो आप दोस्तों मेरा एक भी कलास मिस मत कीजिएगा यदि वो सब कलास नहीं देखे हैं तो आप असानी से मतलब की प्ले लिष्ट से देख सकते हैं या एबाउट सेक्षन में मेरा नमबर मिलेगा वहां से आप मुझे कंटेक्ट करके सभी वीडियो ले सकते हैं देखे यह अगला कलास होगा इसमें यह सब हम लोग सीखेंगे तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर रखिए क्योंकि यहां पर बहुत कन्फ्यूजन होता है तो आज का यह कलास दोस्तों हम लोग यह सब्दों पर प्रेक्टिस करते हैं और अच्छे से सिखते हुए आगे हम बढ़ते हैं जैसे कि यह देखेंगे यह लिखा है कुशुम कुसुम यह क्या है किसी लड़की के नाम हो सकता है कुसुम ठीक नऑ तो देखेंगे यह कुसुम है तो कौक आपको बता है कि खे हो-चैगा और की मतलगा है तो च्वण के सा सो जाएगा की मतलगा है तो दूसरा तरीका इसको लिखने का ये है कि यदि आप English to Hindi बारा खड़ी पढ़े होंगे या Hindi to English जो बारा खड़ी आपको मैं याद कराया था इस स्रीज में भी हैस्टेक थिरी क्लास जो है उसमें भी मैं ये चपचीज सिखाया हूं तो डार्रेक्ट आप बारा खड़ी के भी सहायता से लिख सकते हैं कैसे यहां पे देखिए र का लिख देंगे आर ए घू का लिख देंगे जी एच यू रगू ना तो देखिए न ए न और टी एस सिथ ये कैसे जैसे कि आप सेखे हूंगे तो वहां पर गाइँ से सू मार रिखा शू म थे नो माल नजीते हैं टो तौहां पर बार्च करते हाँfel डाक हो upать क्छी एक अचा pickled шजूआ है से कभंड़ाया हम झाओक्त एक प्लिग सकते हैं। और भी निख चाह्कते और क 누dert का सबक रहें किया हागा हुँ आपितना ही याद रखिए कि एक फडियो कोई भी मातरा नहीं था है और वो लास्ट में नहीं है, यदि वो लास्ट में नहीं है, बीच में कहीं पर मिल जाए, शुरुबात में मिल जाए, तो उसमें ए लगा कर हम लोग उसका इंगलिस लिखेंगे, जैसे मा का ए में ए लिखेंगे, और ना का ए लिख देंगे, तो सुमन हो जाएगा, ठीक है, स video को skip नहीं करना है को अब दियान से दखना है देखिए यहां पर लिखा है अ तूल अ तूल तो देखिए क्यवाल ए लिखेंगे यह नहीं कि डबल ए यहां पर नहीं लगाएंगे क्योंकि खुद यह स्वार बंड का ए से अ होता है ठीक है तू का कैसे लिखेंगे टी यू तू और ला का लिखेंगे ल हो गया बहुत असान है ठीक न अतूल यहां पर देखेंगे लिखा है क्या लिखा है क्या लिखा है क्यूल दीप तो कू का लिखेंगे क्यू कू ला का लिखेंगे ल कूल दीप का लिखेंगे डी डबल ए पी को बड़े बड़े ये जितने भी नाम है किसी भी जगह का, किसी व्यक्ति का, किसी बस्तु का, ठीक ना, तो इसको दो पार्ट में तोड़ लेना है, क्या करना है, दो पार्ट में तोड़ लेना है, तोड़ने के बाद, यदि आप उसका इंगल से लिखते हैं, तो बहुत तो फिर बड़े नाम को लिखने में आपको काफी असानी होगी, तोड़ेंगे तब, जैसे कुल, कि के यू एल, और दीप का, क्या होगा, डी डबल ए, पी, कुल दीप, ठीक ना, तो ये रूल लगता है, यहाँ पे, ये ए वाला रूल यहाँ पे, नहीं लगता है, यहीं लगेगा, ठीक है, तो इस तरीका से भी आपको लिखना है, देखें, यहाँ पे लिखा है, सुपारी, क्या लिखा है सुपारी, तो सु का लिखेंगे A-C-U, सु, पा का लिखेंगे P-A और री का लिखेंगे R-I मैं ये भी चीज़ बताया था कि कैसे लास्ट में बड़ी की मातर रहेगा फिर भी I लिखेंगे, दोस्तों मैं हमेसा रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो भी मैं सेसने स्टार्ट करता हूँ उसका एक एक क्लास अब देखी नंबर वाइज, फिर उसके बाद हम से बोलिएगा कि सार मुझे अब नहीं आ रहा है तब मैं आप से बात करूँगा ऐसा कभी नहीं हो सकता है यदि आप मेरा क्लास स्टार्टिंग से देख रहे हैं तो आपको जरूर हंडेट परसंट आएगा और आएगा ही आएगा ये चीज मैं आपको सुनिश्चित करता हूँ जरूर आएगा तो सुपारी का हो गया मधू माला क्या लिखा है मधू माला तो देखिए मधू तो एम ए मधू डी एच यू मधू माला तो देखिए माला एम ए एल ए तोड़के लिए ना मधू माला असानी से हो जाएगा ठीक है चलिए उसके बाद देखेंगा दोस्तों ूदूर को अक्षर को रधाएद रधाय smack है छी हएँ इसे तसके यूकर का है उसी को भी एक्षर हमें चैमि जिसमें जिसमें हमम्हाद लगहा हो तो वहां पर उस अक्षर का पर एंगलिट्स तो लिख कर और फिर उसमें यू लगा देंगे, क्योंकि ये असान तरीका है, जैसे माले कि तू लिखा है तो टी से तो होता है यू लगा देंगे, तो तू हो जाएगा कू लिखा है, तो के से का होता है यू लगा देंगे, ये चीज भी मैं कई तरीका से आपको समझाने का प्रयास करूँगा, मैं पूरा वादा आपसे करता हूँ, कि यदि कलास को खुब ध्यान से देखते हैं, तो आपको फिर दोबारा ये कभी परिसानी नहीं होने वाला है, ये एक बार में आप अच्छे से सीख पाएंगे, ठीक ना? चली, यहां पर लिखा तुस्तों, म थूरा, म थूरा देखें, म थूरा एक जगा भी है, आपको पता होगा तो म का हो जाएगा, म थू का हो जाएगा, टी, एच, यू, थू, रा, तो आर, ए क्या हो जाएगा, म थूरा लाश्ट में अकार लगा रहेगा, तभी ए, हम लोग लगाएँगे उसके बाद देखेंगे लिखा, हनुमान, क्या लिखा है? हनुमान, ठीक है? तो हनुमान के लिएगे, ह का लिखेंगे, ह, ए, ह, नु का लिखेंगे, ए, न, यू, हनुमान नामन, तो म, ए, एण, हनुमान, हनुमान नगर, हनुमान जी यह सब देखते होंगे आप बहु जगा लिखा हुआ रहता है, अखनुमान मंदीर ऐसे भी लिखा हुआ रथा है, तो नकुल, क्या लिखा है? नकुल, तो न का लिख लेंगे एण, न, कु, तो क, यू, कु, और ल से L Sean नकुल असके बाद एके दोस्तों यहाँ पुख राज पुख राज तब फुख राज उफके राज़ का लिका ही दो परट में दोस्तेर ही लिख पुख राज है तो र अ-च ऊसलिए दोस्तों यहां पे ए नहीं लगा कहा रहा आपकर राज आपको पुखराज, यह नियम आपको कही नहीं मिलने बाला है, किसी भी बूक में खोज लिजिए, किसी भी चैनल पे खोज नहीं मिलने बाला है, यह खुद से मैं भाहु सारा रिसर्च करके मैं आपके लिए तयार किया हूं, और हंड़ेट परसंट सट्टिक है, लागू है, आप कहीं पर भी इसको यूज करके देख लिजिए, ठीक ना, चली, मेरे चैनल पर दोस्तों नया नया चीज आपको मिलते रहेगा, और बिल्कुल असान तरीका मिलेगा, बिल्कुल असान तरीका, ठीक ना, तिक यहां पर लिखा है, कुमार, कुमार, क्या लिखा है, गु, तो जी, एच, यू, रगु, वर, तो भी, ए, आर, क्या हो जाएगा, रगुवर या डबलू, ए, आर भी आप लिख सकते थे, रगुवर, ठीक है, उसके बाद लिखे दोस्तों, यह लिखा है, अनूज, ठीक है, तो अ का लिखेंगे, ए, नू, तो ए नियू, और जे अनूज, ठीक है, अनूज, गुरु कूल, क्या लिखा है, गुरु कूल, तो गुरु, तो जी, यू, गु, आर, यू, रु, गुरु, गुरु, कूल, तो के, यू, एल, एक एक करके लिखेंगे, एक एक अक्षर का जब लिखेंगे तो आप सही लिख पाएंगे, ठीक ना, यदि कॉपी पेन हो, तो आप उसके सहायता से लिख सकते हैं, यदि नहीं होगा, तो कमेंट बक्स में एक एक सब्दों का, इंगलिस लिख लिख कर कमेंट कर सकते हैं, इस तरीका से आपका प्रैक्टिस अच्छे से हो जाएगा, लिखना भी जरूरी होता है, पढ़ने तो ब क्या हो जाएगा, कुमारी, उसके बाद देखेंगे दोस्तों, ये लिखा है, रूपवान, रूपवान, तो दो पार्ट में इसको तुल लेंगे, रूप और वान, तो रूप का लिखेंगे, आर, यू, पी, रूपवान, तो देखेंगे, भी, ए, ए, न लिखी है, या पारूप, वान, तो डवलू, ए, ए, इन, ऐसे भी आप लिख सकते हैं, तो दोनों तरीके में कोई भी यूज कर सकते हैं, ठीक है, चलिए, उसके बाद देखेंगे, दुस्तों लिखा, दुनिया, क्या लिखा है, दुनिया, तो डी, यू, दु, नी, तो एन, आई, नी, औ कुमा, तो M, A, म, री, तो R, I, से री, और K, A, से का, क्या हो जाएगा, कुमा, रिका, कुमा, रिका, ऐसे, कुमा, रिका, ठीक है, गुडिया, अब देखें, यहाँ पर दिक्कत होता है, दोस्तों को, कि यह डी से डा होता है, लेकिन यहाँ क्या है, डा के नीचे से बिंद कि बिंदेगा है, तो क्या लिखाएगा, देखें इसका क्या होगा, गुका होजागा, जी, यू, गु, गु, अडी, तो D, I, ही लिख सकते है, ठीक है, यह नाम है, तो ऐसे भी आप देखते होंगा, लिखा हुआ रहता है, बहुजगा पर देखेंगा अपर अप आर यूरू वात्त ए डबल ए या क्यवल ए दोनों में से कुछ भी लिख सकते हैं, इसे सुरुवात आप लिख सकते हैं, ठीक है, मध्हूर, क्या लिखाएं, मध्हूर, तो मा का हो जाएगा, एम, ए, धू, तो डी, एच, यू, धू, और आर शे, रा, क्या हो जाएगा, मध्हूर, ठीक है, मध्हूर के बाद लिखें, दूराचारी, क्या है, दूराचारी, तो दू का हो जाएगा, डी, यू, दू, रा, तो आर, ए, रा, दूरा, चारी, तो सी, एच, एच, एचा, और आर, आई, से, री, आई, से, दूराचारी, ठीक है, दूराचारी, वसुधा, क्या लिखा है, वसुधा तो भी एवव सू A-C-U-सू और D-H-A-धा क्या हो जाएगा वसुधा ठीक ना वसुधा उसके बाद दिखिए यहाँ पर है दोस्तों खुशहाल क्या लिखा है खुशहाल तो खुखा हो जाएगा के एच यू खुखा खुशहाल तो H-A-L तो यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत होती है यह तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं K-H-U-S-H खुशहाल अइसे भी लिख सकते हैं यह भी साही है यह भी साही है ठीक ना दोनों साही है कोई दिक्कत नहीं यहाँ चलिए आगे दखिए लिखा दोस्तों पुजारी क्या लिखा है पुजारी तो पु का देखिए P-U से पुजा तो J-A और E का R-I क्या होजाएगा पुजारी ठीक है पुजारी मुलायम मुलायम क्या लिखा है मुलायम मुलायम के बाद देखिए दोस्तों आगे है सुबह लिखा है तो देखिए सुबह बुल-बुल क्या लिखा है बुल-बुल तो बु तो B-U-B-U और L से लगए देखिए बुल और बुल दो पार्ट में तोड़ लिजिए बुल फिर बुल का लिख लेंगा B-U-L तो बुल-बुल ठीक है सुमन क्या लिखा है सुमन तो A-C-U-S-U-M-A-M-A और N से न सुमन उसके बाद लिखे दोस्तों यहाँ पर लिखा है रुकसार क्या लिखा है रुकसार तो रुका हो जागा R-Y-U-R-U-U-K-H-K-A-R-U-K-H सार तो A-S-E, R-E-U-K-S-A-R दो पाट में तोर्दकर है रुकसार, ठीक ना? कुटिया, कुटिया, के, यू, कु, टी, आई, से टी और वाई, अब यहाँ पे एक चीज दिमाग में चल रहा होगा दोस्तों का, कि सर यहाँ पे कैसे तोडेंगे हम लोग सुमन को, ठीक ना, सुबा को कैसे तोडेंगे दो पाट में, दोस्तों यह केवल और केवल, बड़े सब्दों के लिए यूज होता है, जिसे चार वग पांच अक्षरवाले सब्द हैं, यह चीज आपको समझ कर रखना होगा, ठीक ना, तीन अक्षरवाले में, दो अक्षरवाले में, यह नियम नहीं लगता है, बड़े में लगता है, जिसे रुकसार था, बुल-बुल था, फुट बाल है, ठीक ना, तो फुट का लिख लेंगे, फुट फुट बाल, तो ब-A-L, ऐसे लिख सकते हैं, फुट बाल, ठीक ना, लेकिन वो वर्ड मेनिंग बला दूसरा होता है, फ, डबल, ओ, ट, फुट, ब, A, डबल, L, वो अलग है, ठीक ना, फुट बाल, वो दुकान, तो दुख लेंगे, डि, यू, दू, का, तो के, A, का, और N से, न, क्या हो जाएगा, दुकान, दुराचारी, क्या लिखा है, दुराचारी, डि, यू, दू, र, बाल, र, र, दुरा, चारी, तो C, H, H, E, चा, और RH और आर य से, री, दुराचारी मूराली तो एम यू से मू र, आर ए से र और एल आइ से ली मूरली मुसकान, क्या लिखा है? मुसकान, तो A-M-U-S, मुसकान तो क-A-N मुसकान, ठीक है? कच्छुआ क्या हो जाए? देखे, तोड़कर हुआ है मुस और कान मुस कान ठीक है कच्चवा कच्च्चो च का काच्च्चू C., C., H., U कच्च्च desarrollo तो A या दबल A भी लिख सकते हैं या A भी लिख सकते हैं ठीक है तो कच्च्च्च्च抱 ठीक है उसके बाद देखिए दोस्तो मुहावरा क्या लिखा है मुहावरा तो मु का हो जाएगा M-U-M-U-H-A-H-A-H-A-W-A तो B-A-W-A और R-A-S-A-R-A मुहावरा क्या हो जाएगा मुहावरा पूरुश पूरुश देखें आदी पूरुश तो कैसे लिखाता है देखें आदी पूरुश देखें आदी पूरुश मुवी जो आप देखें होंगे कैसे आदी तो B-A-D-I आदी पूरुश तो P-U-R-U-S-H आदी पूरुश ठीक है गुल-गुला क्या लिखा है क्या है मुकुट तो A-M-U से मू K-U से कू और T से ट मुकुट यदू-1-C क्या लिखा है यदू-1-C Y-A-D-U यदू-1-C तो B-A-N और S-H-I क्या हो जागा यदू-1-C यदू-1-C हो गया उसके बाद की यमुना क्या है यमुना तो Y-A-Y M-U-M-U और N-A न यमुना चुल-बुल क्या लिखा है चुल-बुल C-H-U-L चुल B-U-L बुल चुल-बुल ठीक है जामुन-जामुन देखे जा का जे ए जा M-U मु और N से न जामुन फूरसत आज क्लास आपको कैसा लगा कमेंट बुक्स में जरूर बताएगा वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजेगा चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करके निटिफिकिशन अन कर लिजेगा तो चलिए दूस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में जय हिंदे कर दो सब्सक्राइब कर लिजेगा